हंड्रेड परसेंट आपका पेज मोनेटाइज होगा, नहीं आपको कोई पुलिस इश्यू आने वाला। जी हाँ भाई, आप पैसे कमा पाओगे। हेलो दोस्तों, मैं हूं मुकेश, इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त। जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं FB expert Mukesh YouTube channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि आप कोई भी कॉपी पेस्ट वर्क करते हैं, उससे काफ़ी अर्निंग करना चाहते हैं, अपने पेज को ग्रो करना चाहते हैं, तो उस वीडियो को कैसे एडिट कर सकते हैं जो कि आपको अपने पेज पर ना तो कोई पुलिस इश्यू देखने को मिले और ना ही आपको कॉपीराइट का झंझट हो। मैं आपको उस वीडियो को ऐसे एडिट करना सिखाऊंगा ताकि आप अपने फेसबुक पेज पर अपलोड करो तो आपको ना तो कोई पुलिस इश्यू देखने को मिलेगा और ना ही आपको कॉपीराइट का झंझट रहेगा। दोस्तों कॉपी पेस्ट वर्क करके काफ़ी सारे लोग काफ़ी सारा मोटा पैसा कमा रहे हैं और आपको पता ही होगा, जो कि मैंने पिछले वीडियो में आपको लाइव प्रूफ करके दिखा दिया कि मैं भी अच्छी खासी अर्निंग कर लेता हूं और इसका मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है। उसी हिसाब से मैं आपको फुल डिटेल्स के अंदर बताऊंगा कि आप कैसे वीडियो को एडिट करके अपने पेज पर अपलोड कर सकते हैं ताकि आपका कोई भी कॉपीराइट का झंझट ना हो, आपको पुलिस इश्यू देखने को नहीं मिलेगा। आज आप एडिट करना सीख जाओगे, उसके बाद वीडियो को अपलोड करोगे तो वीडियो पर व्यूज नहीं आएंगे। व्यूज कैसे लाना है, शेयर कैसे करना है, सारा सिस्टम मैं आपको बताने वाला हूं आने वाली वीडियोज के अंदर। सीरीज बाय सीरीज आपको वीडियोज देखने को मिल जाएंगी, तो उन वीडियोज को देखने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और कमेंट में अपना सवाल जरूर से पिक कर देना, क्योंकि मैं आप कमेंट बॉक्स बनाने वाला हूं तो उसके अंदर आपका सवाल पिक हो जाए और आपका आंसर मिल जाए। आपने देखा होगा कि कई सारे लोग कमा रहे हैं और उनको देख के आपके मन में भी यही सवाल आता होगा कि हम भी पैसे कमाएं, तो आपको ये चैनल सब्सक्राइब करके रखना है ताकि आप सीरीज बाय सीरीज सीख सकें। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और एक बात इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूं, जो मैं स्टेप बताने वाला हूं आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, फुल डिटेल्स के अंदर बताऊंगा और छोटी छोटी चीजें भी आपको ध्यान में रखना होगा, तभी जाके आप बच सकते हैं। जो छोटी छोटी चीजें हैं ना, उन पर आपको ध्यान देना होगा। वीडियो बिल्कुल एक सेकंड भी आपको स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो देखना है, तभी जाकर आप समझ में आओगे। नहीं तो आप कमेंट करने लगोगे कि सर हमने आपके जैसे किया था फिर भी हमारे पुलिस इश्यू आ गया, कॉपीराइट आ गया। ऐसा कुछ नहीं आएगा। अगर आपको मैं बताने वाला हूं उसी तरीके से आप करने वाले हैं तो चलिए वीडियो को बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं, काफी लंबा हो चुका है। रही बात डाउनलोड करने की, तो आपको डाउनलोड करना तो आता ही होगा। वीडियो आपको यूट्यूब या फेसबुक कहीं से भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा, कोई इश्यू नहीं है। तो चलिए मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं, वहां पर किनेमास्टर में मैं आपको एडिट करना सिखा देता हूँ।
तो मोबाइल स्क्रीन पर ले आ चुका हूं और यहां पर सबसे पहले बताऊंगा कि आपको वीडियो कहां से डाउनलोड करना है। आप फेसबुक से डाउनलोड कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, और जो आपको ग्रीन टिक वाले जो पेज दिख रहे हैं इनसे आपको डाउनलोड नहीं करना है, लोकल पेज से आपको डाउनलोड करना है। जैसे कि ऊपर दिख रहा है ना टी सीरीज का, यहाँ पर उससे आपको डाउनलोड नहीं करना है भाई। आपको नीचे दिख रहा है ये जो पेज दिख रहा है, इस पे से आप इस सीन को डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं वायरल भी है, अड़चास मिलियन व्यूज भी गए हैं। और दोस्तों सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात आती है कि आप ऐसे पेजों से ही आप वीडियो को डाउनलोड कीजिएगा। आप किसी कंपनी ब्रांड से करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा इश्यू आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना काइनमास्टर ओपन करना है, जो कि किनेमास्टर भी इसे बोलते हैं। क्रिएट ए न्यू पर क्लिक करना है और जैसे ही यहाँ पर सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो बात आती है वीडियो वायरल होने की और ज़्यादा रीच होने की, तो यहाँ पर जो रेशियो आप सेलेक्ट करोगे ना उसको बड़े ध्यान से आपको करना है। जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है वन बाई वन रेशियो भी आप ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर ये जो रेशियो आपको दिखाई दे रहा है फोर पॉइंट एंड थ्री, ये भी आप ले सकते हैं। तो ये रेशियो भी सही रहेगा और इसको भी कई लोग यूज करते हैं, पर बाकी ये दोनों रेशियो ना ये बिल्कुल परफेक्ट होते हैं। तो अपन कौन सा लेंगे, अगर आप कोई भी मूवी या फिर कोई भी सीन लेते हैं उसके ऊपर नीचे अगर कुछ चीज़ें लिखते हैं ना, टेक्स्ट लिखते हैं, तो ये आपको लेना चाहिए, नहीं तो आपको ये लेना चाहिए। तो यहाँ से फोर बाई थ्री का अपन ले लेते हैं और क्रिएट पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ से जो वीडियो हमने डाउनलोड किया था वो वीडियो यहाँ से मैं ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से इस वीडियो को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से आपको ध्यान देना है। वीडियो आपको मैंने बता ही दिया कहाँ से डाउनलोड करना है और यहाँ से इस पार्ट को इधर साइड में अपन कर लेते हैं। इसको है ना ध्यान से देखना भाई आप अच्छे से। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस पार्ट को ना दो चार सेकंड के लिए अपन यहाँ से कट कर देंगे भाई। यहाँ से दो चार सेकंड के लिए यहाँ से कट कर दिया और इसके बाद है ना साइड में जाएंगे इधर की साइड और यहाँ से भी इसका कुछ पार्ट यहाँ से हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। ये डिलीट हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से वापस आ जाना है और यहाँ से जो इसकी वॉइस है ना, वॉइस को आपका जो इसका पिच है ना, इसको आपको थोड़ा सा बढ़ा देना है, या बढ़ा भी सकते हैं आप, घटा भी सकते हैं। ऑडियो आप प्ले करके देख सकते हैं, वीडियो को प्ले करके देखिएगा, इसमें आपको मोटा या बारीक आवाज़ होगी, वो आप अपने हिसाब से पिच को कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। तो यहाँ से अब ये ये काम हो चुका है, दो काम यहाँ पे हो चुके हैं, इस पर कट लग चुके हैं और ये जो आगे पीछे का सीन कट गया, उसके बाद में वॉइस का काम ख़त्म हो चुका है। तो इसको यहाँ से बैक करते हैं और यहाँ से सबसे मेन इंपॉर्टेंट और चीज़ें हैं ना, वो आपको ध्यान देनी है। जैसे कि इसको आप रोटेट भी कर सकते हैं, यानी रोटेट आप यहाँ से इसको कीजिएगा, इस प्रकार से रोटेट आप कर सकते हैं। अब रोटेट आपको कैसे करना है, इसको पहले मैं इसको हटा देता हूँ। पहले इसको क्या करना है, इसको कई भागों में आपको डिवाइड करना है। जैसे कि इसको यहाँ से कट कर देते हैं। अब ये ये वीडियो ना नौ मिनट का है, तो अपन इसको एक एक दो दो मिनट के पार्ट में इसको डिवाइड कर देंगे। तो ये हमने इसको कट कर दिया, ये कट हो गया। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः भागों में ये कट हो चुका है। तो इसको क्या करना है, इसको रोटेट करना है। रोटेट कौन कौन सी फाइल करना है, ध्यान से देखो। इसको रोटेट कर दिया मैंने, चलो ठीक है। इस फाइल को रोटेट नहीं करना है, इस फाइल को करेंगे जो कि तीसरी फाइल है, उसको रोटेट करेंगे। इसको रोटेट करता हूँ मैं यहाँ से, ये साइड से, ये तीसरी फाइल हो गई। इसी प्रकार से एक फाइल छोड़ के एक फाइल को आपको रोटेट करना है। ये रोटेट मैं इसको भी कर देता हूँ, कंप्लीट हो गया। अब देख सकते हैं आप, ये वीडियो ना ऐसे दिखेगा भाई, ये वीडियो ऐसे दिखने वाला, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, देखने में बहुत ही अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर जो ऊपर नीचे की बात हो रही है ना, जो कि ये देख सकते हैं आप ऊपर जगह छूट रही है ना, ये जगह आप कवर कर सकते हो, टेक्स्ट भी लिख सकते हो, टेक्स्ट नहीं लिखना है इस साइज़ के अंदर आपको, और जो वन बाई वन रेशियो है ना उसके अंदर टेक्स्ट लिख सकते हैं, पर टेक्स्ट लिखने की इतनी ज़रूरत आजकल नहीं पड़ती है क्योंकि यही ट्रेंड कर रहा है। तो यहाँ पर ये हो गया, और आप इसको ना जूम भी कर सकते हो। देखो मैं आपको करके दिखाता हूँ, इसको थोड़ा सा ऐसे करके आप जूम कर लीजिएगा, ऐसे करके सारे पार्ट आप जूम कीजिएगा। और एक बार में पहले ही आप कर सकते थे, बाकी मैं यहाँ पर एक पार्ट का करके कर रहा हूँ क्योंकि है ना इसमें थोड़ा सा एडजस्ट अलग अलग हो जाएगा भाई, आप अलग अलग करोगे ना तो अलग अलग इसमें एडजस्ट हो जाएगा। तो मैं इसको फटाफट से कर लेता हूँ सारे पार्ट्स को। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर सारे पार्ट जूम कर दिए हैं और ये वीडियो यहाँ पर तैयार हो चुका है। इसमें अब कुछ और भी इफेक्ट अपन को लगाना है, जैसा कि यहाँ से जाता हूँ मैं और जो इफेक्ट मैं लगाऊंगा ना वो इफेक्ट आप भी लगाना, उसका लिंक भी मैं आपको दे दूंगा नीचे, वो इफेक्ट आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और उसको लगाने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली इसको सेलेक्ट करना है डाउनलोड करने के बाद। अब इसको क्या करेंगे अपन, इसको जूम करेंगे। जूम करने के बाद इसको है ना पूरे पे पूरे पे ले जाएंगे इसको, जैसा कि इसको पूरी जो मूवी है ना, ये जो सीन है ना, इसके ऊपर ले जाएंगे। इससे पहले आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे क्रोमा की पे जाना है और यहाँ से इसको रिमूव कर देना है, जो कि यहाँ पर अपना जो सीन है ना ये ऐसे बन चुका है। देखिए आप यहाँ पर बिल्कुल बारीकी से देख सकते हैं, जो इनमें दिख रही है ना ये जो बारीक चीज़ है, यहाँ पे इफेक्ट लग चुका है। अब इस इफेक्ट को क्या है कि आपको कॉपी कर करके इसको है ना ये इसको लंबा कर देना है। जैसे डुप्लीकेट इसको कर दिया मैंने, अब इसको है ना यहाँ से यहाँ तक इसको लगा देते हैं, फिर से इसको डुप्लीकेट करेंगे, यहाँ से ये डुप्लीकेट हो गया और यहाँ से इसको आगे बढ़ा देंगे। ऐसे करके आप पूरा मूवी के अंदर या पूरा सीन के अंदर लगा सकते हैं। इसी प्रकार से मैं लगा लेता हूँ पहले, फिर आपको दिखाता हूँ आगे की प्रोसेस। तो भाई यानी मैंने यहाँ पर क्रोमा की से पूरे इफेक्ट लगा दिए हैं। अब आपको क्या करना है, कलर करेक्शन इसमें थोड़ा सा करना है, जो कि आप क्या करते हैं गलती, पूरे जो पार्ट होता है पूरा पार्ट का एक ही कलर करेक्शन कर देते हो। पहले आपको टुकड़ा करना है, उसके बाद कलर करेक्शन करना है। जैसा कि यहाँ पर ये ये नीचे आपको देख देख सकते हैं आप, ये जो एडजस्टमेंट है ना इसके अंदर जाकर आपको इसको थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कहीं से भी आपको कर देना है। जैसा कि मैं यहाँ से इसको कर देता हूँ, ये देखिए फिर भी ये ये, ये सीन है ना बहुत ही अच्छा दिखेगा। आप इसको अलग अलग तरीके से कीजिएगा, उसी को मत मत कीजिएगा। वापस एडजस्टमेंट में जाएंगे और यहाँ से इसका कुछ टेम्परेचर डाउन कर देंगे। देखो कितना अच्छा लग रहा है ना वीडियो, फिर भी अच्छा लगेगा। तो इसी प्रकार से अलग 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 पार्ट के आप अलग अलग एडजस्टमेंट कीजिएगा। आप यहाँ से फिल्टर भी यूज कर सकते हैं, जो कि यहाँ से मैं आपको दिखा दूँ, ये वाला फिल्टर ये भी अच्छा रहता है। कोल्ड में जाओ सेकंड वाला भी अच्छा रहता है। देखो आप इसमें ना कलर में देखो कितना डिफरेंट आ रहा है। तो इसी प्रकार से आपको करना है, ये चीज़ें भी आपको बिल्कुल कंफर्म कर लेनी है। वीडियो लंबा हो जाए भले ही, सिर्फ मैं आपको पूरा दिखाने वाला यहाँ पे। और यहाँ से मैं इसका इफेक्ट कोल्ड वाला लेता हूँ और फर्स्ट वाला ले लेता हूँ अब की बार।
फर्स्ट वाले में देख सकते हैं आप, थोड़ा सा कलर अलग सा आ गया और यहाँ पे कुछ छोड़ भी सकते हैं आप। देखो इसके अंदर है ना पूरा कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पर कुछ स्टेप आपको फॉलो करने हैं, जैसे कि आप इस मूवी को अपलोड करोगे ना, उसके बाद क्या आपके पेज पर क्या दिखा रहा है वो आपको चेक करना है। एक बार फर्स्ट में आप जब अपलोड करोगे ना, जब आपको इसको चेक करना होता है, आपको कोई इश्यू नहीं आएगा, बट आपको फिर भी चेक करते रहना है। तो यहाँ पर आप चेक करोगे और वो आगे की जो प्रोसेस है ना, जो कि वीडियोज़ को कैसे वायरल करना है, कैसे इसको शेयर करना है और कैसे वीडियोज़ पर व्यूज लेके आना है। आपका अगर स्टार्टिंग पेज है तो, अगर आपका पेज मोनेटाइज है तो इस प्रकार से आप पेज पर अपलोड कर सकते हैं। और कुछ कंडीशंस हैं जो कि आने वाली वीडियोज़ के अंदर मैं आपको बताऊंगा, वो कंडीशन भी आपको फॉलो करनी होगी, तभी जाकर आप मोनेटाइजेशन पेज पर काम कर पाओगे। जो कि हम मोनेटाइजेशन पेज पर ऐसे वीडियोज़ अपलोड करते हैं और उनसे अर्निंग भी करते हैं। तो आप भी करना चाहते हैं तो वो वीडियोज़ भी आपको देखने होंगे, और आप पेज को मोनेटाइज कराना चाहते हैं तो भी आपको वो वीडियोज़ देखने होंगे। वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा।
आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा आने वाली सीरीज देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय।